Namskar dosto, main mandeep sharma Tech में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, यदि आप flipkart से कोई प्रोडक्ट मंगाते हैं और वो प्रोडक्ट गलत आ जाता है और आप उसको रिटर्न करना चाहते हैं, लेकिन आप नहीं जानते हैं कि कैसे आप flipkart पर अपने प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं, तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे flipkart पर अपने ऑर्डर को, अपने प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों, मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आपसे एक बात जरूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि यदि आपने flipkart से कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किया था, कोई प्रोडक्ट मंगाया था और वो प्रोडक्ट ख़राब आ चुका है, आपने जो मंगाया था वो नहीं आया है और आप उसको रिटर्न करना चाहते हैं, तो आप किस तरह से flipkart पर अपने प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सिंपली आ जाना है अपने flipkart के ऐप में। यदि ऐप, यदि आप ऐप का यूज़ नहीं करते हैं तो आप अपने ब्राउज़र में अपने flipkart के अकाउंट को ओपन कर लें। जिस भी ब्राउज़र में आप flipkart को यूज़ करते हैं तो उस ब्राउज़र में आप flipkart के अपने अकाउंट को ओपन कर लें। अकाउंट को ओपन करने के बाद अकाउंट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये देखिए नीचे व्यू ऑल ऑर्डर्स का ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज आ जाएगा जिसमें दोस्तों आपके वे सारे प्रोडक्ट होंगे जो आपने flipkart से अभी तक मंगाए होंगे। तो दोस्तों, जो भी प्रोडक्ट आप रिटर्न करना चाहते हैं, जो भी प्रोडक्ट ख़राब आया है उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा और नीचे आपको रिटर्न का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको इस रिटर्न के ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ पर रीज़न फॉर रिटर्न का ऑप्शन आएगा। तो इसमें से आपको एक रीज़न जो है वो यहाँ पर देना होगा, सेलेक्ट करना होगा। इनमें से जो भी आपके प्रोडक्ट में खराबी है वो रीज़न आपको सेलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों ये देखिए, जैसे मैं आपको एक दो बता देता हूँ, ये जैसे रिसीव्ड रॉन्ग आइटम है, यदि आप यदि आपने जो आइटम मंगाया था वो गलत आया है तो आप इसको सेलेक्ट कर लें दूसरे वाले को। और ये काफ़ी सारे यहाँ पर जो है ऑप्शन है, इनमें से जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट कर लें। जैसे दोस्तों यहाँ पर मैं सेलेक्ट करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपना ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ, सबसे ऊपर वाला ऑप्शन मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ।
ऊपर वाला सेलेक्ट करने के बाद ये देखिए नीचे मोर डिटेल्स वाला ऑप्शन भी आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको नीचे एक कमेंट्स का ऑप्शन मिलेगा। इस कमेंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ पर जो भी आपने प्रोडक्ट मंगाया है उसमें जो भी खराबी है वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। जैसे दोस्तों मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पर शॉर्ट में लिख देता हूँ डिफेक्टिव। आप दोस्तों यहाँ पर लॉन्ग में भी लिख सकते हैं और शॉर्ट में भी लिख सकते हैं जो भी आपके प्रोडक्ट में खराबी है। तो यहाँ पर मैं डिफेक्टिव लिख देता हूँ। डिफेक्टिव लिखने के बाद आपको सिंपली दोस्तों नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने एक और नया पेज खुलकर आ जाएगा। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से। ये देखिए इस तरह से आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा, यानी एक पेज नया खुलकर आ जाएगा और यहाँ पर आपको रिप्लेसमेंट और रिफंड का ऑप्शन दिखाई देंगे दो। तो दोस्तों यदि आप अपने इस प्रोडक्ट को भेज करके दूसरा इसके ही जैसा अच्छा प्रोडक्ट मंगाना चाहते हैं तो आपको रिप्लेसमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। और यदि आप इसको नहीं चाहते हैं, आप रिफंड चाहते हैं, पैसा चाहते हैं, तो आपको रिफंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे मैं यहाँ पर रिफंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको सिंपली सबमिट रिक्वेस्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। रिक्वेस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका जो प्रोडक्ट है वो रिटर्न हो जाएगा और कुछ समय बाद जो है ब्रोकर आएगा आपके पास flipkart का और जो प्रोडक्ट आपका है वो प्रोडक्ट ले जाएगा और आपका रिफंड एक या दो दिन बाद आपके flipkart अकाउंट में भेज दिया जाएगा flipkart की तरफ से। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने प्रोडक्ट को रिटर्न कर सकते हैं यदि आपका प्रोडक्ट खराब आ जाता है तो। तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे जरूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसे लगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।